Earth education centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग अर्थशास्त्र के इकोनॉमिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं, जो कि सभी एग्जाम में बार बार यह प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वो बिहार एसएससी हो, चाहे वो एलडीसी हो, एमटीएस हो, एनटीपीसी हो या groupd हो, सभी परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, यहाँ पर जितने भी प्रश्न हैं वो सभी एग्जाम के ही पूछे गए प्रश्न हैं और सीधे एग्जाम के में पूछे जाते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा माध्यमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इस प्रश्न का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, उद्योग। अगर बात किया जाए भारतीय अर्थव्यवस्था को तो तीन भागों में बांटा गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा गया है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र, जिसे इंग्लिश में प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत जो आता है मुख्य रूप से कच्चे माल से संबंधित वस्तुओं को शामिल किया जाता है, जैसे कृषि, पशुपालन, खनन आदि इसके अंतर्गत आते हैं। और कच्चे माल में जो प्राथमिक क्षेत्र में कच्चे माल उत्पादन किए जाते हैं उसकी गतिविधि को कच्चे माल की तरह उपयोग करने के लिए द्वितीयक क्षेत्र कहलाता है। कच्चे माल का उपयोग जो होता है द्वितीयक क्षेत्र में कहलाता है, जैसे कि इसके खानों में इस्तेमाल किया जाता है लौह एवं इस्पात उद्योग, वस्त्र उद्योग, वाहन, बिस्किट, केक इत्यादि उद्योग, ये सब सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं, यानी द्वितीयक क्षेत्र में आते हैं। और तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत बात की जाए तो इस प्रकार इस क्षेत्र के अंतर्गत सेवाओं का उत्पादन किया जाता है, जैसे यातायात का हो, बीमा इंश्योरेंस का हो, हेल्थ का हो, एजुकेशन का हो या बैंकिंग सेक्टर हो, सभी गवर्नमेंट सेक्टर जो होते हैं ये तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। अगर पूछा जाए कि जीडीपी का सर्वाधिक जो जो है वह आता है सर्विस सेक्टर के तह के अंतर्गत ही जीडीपी का जो सब सर्वाधिक जो ग्रोथ है वह तिरपन प्रतिशत जो होता है वो आता है सर्विस सेक्टर के अंतर्गत, यानी तृतीय श्रेणी के अंतर्गत। द्वितीय श्रेणी के अंतर्गत जो आता है वो लगभग अट्ठाईस प्रतिशत है और तृतीय श्रेणी के अंतर्गत यानी कृषि प्राथमिक अंतर्गत वो आता है उन्नीस प्रतिशत लगभग। चलिए हम लोग वीडियो को दूसरा प्रश्न, भारतीय अर्थव्यवस्था भारतीय अर्थव्यवस्था इनमें से किस क्षेत्र के सेवा के रूप में भी जाना जाता है? देखिए किस क्षेत्र को सेवा सेवा के क्षेत्र को अभी जस्ट हम बात किए, टर्सरी सेक्टर होता है, तृतीयक क्षेत्र होता है, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। असंगठित क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र को ही कहते हैं, इसका हम लोग चर्चा आगे के क्वेश्चन में हम लोग करने वाले हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा असंगठित क्षेत्र का एक उदाहरण है? तो ये हो जाएगा खेती। संगठित और असंगठित क्षेत्र, यहाँ पर असंगठित क्षेत्र की बात की गई है, असंगठित क्षेत्र का एक उदाहरण है तो खेती। तो देखिए खेती असंगठित क्षेत्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस सेक्टर में जो होता है सरकार के साथ पंजीकरण नहीं होता है और ना ही इसमें रोजगार की शर्तें यह तय करती है। गांव में परंपरागत कार्य करने वाले के अलावा भूमिहीन किसान, छोटे किसान, शहरी दैनिक मजदूर आदि इस श्रेणी में आते हैं। ये क्या हो जाएगा? प्राथमिक श्रेणी का। तो आप लोग समझ गए होंगे। अगला जो प्रश्न है, किस क्षेत्र में भारत में कृषि बाद दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता क्षेत्र है? पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा क्षेत्र है भारत में कृषि के बाद दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, वस्त्र उद्योग। वस्त्र क्षेत्र में भारत के कृषि के बाद दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता क्षेत्र माना गया है। अगर वस्त्र उद्योग की बात की जाए तो वस्त्र उद्योग प्राचीन उद्योग होने के साथ भारत में सबसे प्राचीन उद्योग वस्त्र उद्योग के है, सबसे संगठित एवं व्यापक उद्योग भी है। देश में रोजगार उपलब्ध कराने में वस्त्र उद्योग कृषि के बाद दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता यानी सबसे बड़ा क्षेत्र है। वस्त्र उद्योग के अंतर्गत सूती वस्त्र, रेशमी वस्त्र, ऊनी एवं जूट आदि उद्योग में सम्मिलित किया जाता है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे का देखिए प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विभाग भारत के जीडीपी की गणना करता है? देखिए ये प्रश्न बिहार एसएससी में पूछा गया था डायरेक्टली कि निम्नलिखित में से कौन सा विभाग जो है भारत के जीडीपी की गणना करता है, तो वह है केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अर्थात इसको इंग्लिश में कहते हैं CSO, central statistical organisation. GDP का जो होता है गणना जो होता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा ही किया जाता है। CSO, central statistical organisation English में कहा जाता है, के आंकड़ों को संग्रहण करता है और सांख्यिकी रिकॉर्ड का अनुरक्षण करता है। देखिए आगे का जो प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत की जीडीपी की सर्वाधिक योगदान देता है? इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। तो कौन सा सबसे ज़्यादा? सर्विस सेक्टर। तो सर्विस सेक्टर किसके अंतर्गत आता है? तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। इसकी चर्चा भी हम लोग पहले कर चुके हैं कि तृतीय क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और प्राथमिक क्षेत्र। तृतीय क्षेत्र जीडीपी का जो है तिरपन प्रतिशत, तिरपन प्रतिशत उत्पाद जो होता है, योगदान जो होता है वह तृतीय सेक्टर का, द्वितीय सेक्टर का अट्ठाईस प्रतिशत, अट्ठाईस पॉइंट दो प्रतिशत और तृतीय क्षेत्र यानी खेती से जो आता है अठारह पॉइंट आठ प्रतिशत यह जीडीपी का <clears throat> योगदान देता है।
आगे का जो प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का पहला प्रयास किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं। स्वतंत्रता के बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना, देखिए दूसरी पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल 1956 से 61 के दौरान जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा राउरकेला इस्पात संयंत्र। देखिए प्रथम जो पंचवर्षीय योजना थी वो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच थी और द्वितीय जो थी उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ में। पहला में जो था कृषि उद्योग, कृषि पर विकास के लिए जोर दिया गया था, मुख्य उद्देश्य था कृषि का विकास होना, और दूसरा जो था वो था <clears throat> उद्योग का विकास। तो यहाँ पर देखिए दूसरा में राउरकेला इस्पात संयंत्र जो कि जर्मनी के सहयोग से विकास किया गया था। आइए हम इससे जुड़े हुए देखिए पहली पंचवर्षीय योजना के बारे में हम लोग जान लेते हैं। इसकी अवधि की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन थी और यह किस मॉडल पर आधारित थी, यहाँ से देखिए प्रश्न पूछा गया था, बिहार एसएससी में भी फर्स्ट और सेकेंड शिफ्ट दोनों में पूछा गया था। हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित था और इसका उद्देश्य जो था कृषि विकास करना था। प्रथम पंचवर्षीय योजना जो था उसका कार्यकाल की बात की जाए तो इक्यावन से छप्पन था और यह किस मॉडल पर आधारित थी, तो हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। उसका मुख्य उद्देश्य था कृषि विकास करना और इस यो, योजना के काल के दौरान सिंचाई परियोजना की शुरुआत हुई थी। भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना और ब्यास परियोजना, ये सभी परियोजना जो है ये प्रथम पंचवर्षीय योजना के <clears throat> समय ही इसका विकास हुआ था। देखिए आगे जो प्रश्न है, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य ध्यान किस पर था? तो इस, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, कृषि पर था। अब देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना के बारे में हम लोग डिटेल्स में पढ़ लेते हैं। इसकी अवधि, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की अवधि जो थी उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, और यह किस मॉडल पर आधारित थी, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर। देखिए ये भी प्रश्न पूछा गया था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो थी पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी और इसका मुख्य उद्देश्य जो था औद्योगिक विकास, औद्योगिक विकास इसका मुख्य उद्देश्य था, जबकि प्रथम पंचवर्षीय योजना का विकास जो था कृषि का विकास था। और इसके अंतर्गत ही, इसके अंतर्गत ही उद्योग में जैसे दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला जैसे इस्पात कारखाने का स्थापित किया गया था। राउरकेला जो कि जर्मनी के सहयोग से इस्पात कारखाना की स्थापना किया गया था राउरकेला में। देखिए अगला प्रश्न जो है, भारत सरकार की प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो इसकी चर्चा हम लोग पहले कर चुके हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option C Harrod Domar model पर, जो कि प्रथम पंचवर्षीय योजना आधारित थी उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन इसका वर्ष रखा गया था। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना का जो था वो 1956 से 1961 था, पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। तो ये दोनों फैक्ट जो है आप लोगों के ओठों पर होना चाहिए। देखिए आगे का जो प्रश्न है, प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन की योजना का मसौदा तैयार करने में शामिल युवा अर्थशास्त्री कौन थे? यहाँ पर देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना जो था इसका कार्यकाल उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन की योजना जो था उसका मसौदा किसने, किसके द्वारा तैयार किया गया था, किस अर्थशास्त्री के द्वारा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा के एन राज। ये मॉडल नहीं पूछा है, पूछा है मसौदा किसने तैयार किया था, तो के एन राज के द्वारा। आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, के एन राज के द्वारा ये मसौदा तैयार किया गया था। देखिए एनटीपीसी में ही ये प्रश्न 2021 में पूछा गया था। और यह योजना योजना जो है किस मॉडल पर आधारित था, तो आप लोगों को पता, प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी और इसका मसौदा के एन राज के द्वारा तैयार किया गया था। और इसका पीडीएफ भी प्राप्त करने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन के नीचे हमारा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। देखिए पहली पंचवर्षीय योजना जो थी इस योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन था, द्वितीय पंचवर्षीय योजना छप्पन से इकसठ और तृतीय पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ था। तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद अवकाश का समय था। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि किस पंचवर्षीय योजना के बाद अवकाश काल कहा जाता है, तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा तृतीय पंचवर्षीय योजना के, के बाद। तो ये प्रश्न भी आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए सारा लिस्ट दिया हुआ है, 2017 तक दिया हुआ है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पीडीएफ प्राप्त करने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, किस योजना के अंतर्गत सरकार ने कृषि नीति आरंभ की जिससे हरित क्रांति का जन्म हुआ? देखिए तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, तृतीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो होता है कृषि नीति आरंभ की जिसमें हरित क्रांति का जन्म हुआ। अब यहाँ से देखिए भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। देखिए हरित क्रांति का जन्म जो हुआ था उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ में भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई। हरित क्रांति के जन्मदाता अगर बात की जाए, हरित क्रांति के जन्मदाता की बात की जाए तो प्रोफेसर नॉर्मन बोरलॉग थे। लेकिन भारत में हरित क्रांति के जनक की बात की जाए तो एम एस स्वामीनाथन है। ये प्रश्न भी पूछा गया था बिहार एसएससी के, बिहार एसएससी में कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है, तो एम एस स्वामीनाथन है। हरित क्रांति से देश के कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रगति हुई है। ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखें।
देखिए अगला जो प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा एक अप्रैल एक अप्रैल 1935 ईस्वी को। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए कितनी बार यह प्रश्न रिपीट हुआ है, कितना बार यह प्रश्न पूछा गया है। देखिए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो है एक अप्रैल 1935 ईस्वी को हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था, यानी नेशनलाइज जो हुआ था उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। यह भारत का केंद्रीय बैंक है। आरबीआई का मुख्यालय जो है, इसकी अगर मुख्यालय की बात की जाए तो मुंबई में है इस, ठीक है। और ये जब स्थापना हुई थी तो पाँच करोड़ इसका, इसका जो रकम था वो पाँच करोड़ के साथ ये शुरू हुई थी। आगे का देखिए प्रश्न है, 2000 के भारतीय बैंक नोट पर छपा मंगलयान क्या दर्शाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए ये भी groupd में पूछा गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, अंतरिक्ष में भारत का पहला अभियान। भारतीय बैंक नोट पर जो छपा मंगलयान है 2000 के नोट पर, वह भारत अंतरिक्ष में भारत का पहला अभियान को दर्शाता है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आइए अब कुछ नोट्स के बारे में हम लोग देख लेते हैं, किस नोट्स पर क्या छपा हुआ है। करेंसी नोट, भारत के करेंसी नोट्स हैं और उस पर छपा सांस्कृतिक एवं विरासत का प्रतीक के बारे में हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले दो सौ रुपये के नोट की बात करें तो सांची का स्तूप का है चित्र, और पाँच सौ रुपये के नोट की बात करें तो दिल्ली के लाल किला का चित्र बना हुआ है, और जबकि दो हज़ार के नोट का इसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं, मंगलयान का चित्र बना हुआ है, और सौ रुपये के नोट का रानी की बाव का चित्र है, जबकि पचास रुपये के नोट पर हम्पी का रथ और बीस रुपये के नोट पर एलोरा की गुफा और दस रुपये के नोट के कोणार्क का सूर्य मंदिर का चित्र बना हुआ है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे का देखिए प्रश्न है, बुल और बियर शब्द जो है में किसमें उपयोग किए जाते हैं, किस क्षेत्र में उपयोग किए जाते हैं? तो देखिए बुल और बियर शब्द जो होते हैं शेयर बाजार में उपयोग किए जाते हैं। और याद रखिएगा बुल अगर कोई व्यक्ति कह रहा है तो इसका अर्थ होता है कि मार्केट का शेयर जो है ऊपर चढ़ गया है, यानी प्रॉफिट हो गया है। और बियर अगर कोई व्यक्ति कह रहा है तो मार्केट का शेयर जो है वो नीचा गिर गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा कि बुल और बियर से भी पूछ लेता है कि बुल का अर्थ क्या होता है और बियर का अर्थ क्या होता है। और ये सभी शेयर बाजार के अंतर्गत आते हैं। और शेयर बाजार को किसके द्वारा हैंडल किया जाता है, तो ये आता है सेबी के द्वारा। ये भी आप लोग याद रखिएगा, सेबी के द्वारा आता है। सेबी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो secretary exchange board of India, ठीक है। और सेबी जो है इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए ठीक है, ऊपर चढ़ना, बुल मार्केट में कह कर कोई पुकार रहा है तो उसका अर्थ होता है ऊपर चढ़ना, यानी कि शेयर का वैल्यू बढ़ जाना। और बाजार में यदि कोई बियर कह रहा है तो इसका अर्थ होता है सूचकांक नीचे गिर रहा है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे।
देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सरकार के कुल व्यय और ऋण को छोड़कर कुल प्राप्तियों के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी, राजकोषीय घाटा। सरकार का जितना भी व्यय होता है, ऋण को छोड़ दिया जाए, कुल प्राप्ति के बीच के अंतर को राजकोषीय घाटा कहा जाता है। देखिए राजकोषीय घाटा कहा जाता है। चालू वित्तीय वर्ष में राजकोषीय घाटा एवं पिछले वर्ष में ऋण पर ब्याज भुगतान के अंतर को प्राथमिक घाटा कहा जाता है। ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। कुल आय से अधिक हो तो इसे घाटे की मात्रा को राजस्व घाटा कहा जाता है। जब कोई देश निर्यात की तुलना में आयात अधिक करता है तो उसे ट्रेड डेफिसिट यानी व्यापार घाटा कहा जाता है। याद रखिएगा, पूछा जाएगा, ये प्रश्न भी पूछा जाता है, जब कोई देश निर्यात की तुलना में आयात अधिक करता हो तो क्या कहलाता है? तो वो क्या कहलाएगा? ट्रेड डेफिसिट या व्यापार घाटा। इंग्लिश और हिंदी दोनों याद रखिएगा, क्योंकि इकोनॉमिक्स में ऑप्शन में हिंदी के बजाय इंग्लिश में ही दे दिया जाएगा। राजकोषीय घाटा जो होता है, सरकार की कुल व्यय, पूंजी और राजस्व व्यय घट माइनस सरकार की कुल आय प्लस ऋणों की वसूली प्लस अन्य प्राप्तियां, ये कहलाती है राजकोषीय घाटा। अब देखिए अगला प्रश्न जो है, वित्तीय घाटा शब्द भारत सरकार के किस मंत्रालय के से संबंधित है? ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? वित्त विभाग से। वित्त वित्तीय घाटा जो शब्द है वो भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आएगा। तो देखिए वित्त मंत्रालय के अंतर्गत कौन-कौन से आएंगे, सबसे पहले बात करते हैं वित्त मंत्रालय की स्थापना 29 अक्टूबर 1946 ईस्वी में हुई थी। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा। यह मंत्रालय आर्थिक मामले विभाग, व्यय विभाग, राजस्व विभाग, निवेश और लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग, लोक उद्यम विभाग पर नियंत्रण करता है। तो ये सारे फैक्ट भी जो है वित्तीय विभाग के अंतर्गत आता है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे का प्रश्न हम लोग देखेंगे। भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी ग्रोस, ठीक है, जीएसटी की शुरुआत कब की गई थी? तो जीएसटी की शुरुआत भारत में जो है 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए जीएसटी लागू करने वाला पहला देश कौन था? तो जीएसटी लागू करने वाला जो पहला देश था वो फ्रांस था। वो कौन था? फ्रांस था। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ से भी यह 101 संविधान संशोधन के तहत भारत में जोड़ा गया था। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का तीसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? अपना बिहार है। ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की अगर तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य की बात की जाए तो वो बिहार है।
ठीक है, देखिए 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्यों हैं। प्रथम राज्य जो था उत्तर प्रदेश था सोलह पॉइंट वन फाइव वन प्रतिशत, महाराष्ट्र दूसरे दूसरे स्थान पर, तृतीय पर अपना बिहार, चतुर्थ स्थान पर पश्चिम बंगाल और पांचवा स्थान पर आंध्र प्रदेश है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग भी ध्यान रखिएगा। ये प्रश्न भी देखिए बहुत बार बीपीएससी में भी पूछा गया है। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? तो तीन सौ बेरासी व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर, यानी एक वर्ग किलोमीटर में तीन सौ बेरासी व्यक्ति। ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में शहरी ग्रामीण जनसंख्या का अनुपात लगभग कितना था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी इकतीस पॉइंट सिक्स नाइन प्रतिशत, इकतीस पॉइंट उनहत्तर प्रतिशत, इकतीस पॉइंट इकतीस अनुपात उनहत्तर। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। लिंगानुपात की बात की जाए तो यह 943 तथा जनसंख्या घनत्व अभी हम इसकी चर्चा कर चुके हैं तीन सौ बेरासी था। ये सारे देखिए रिपीट होता है जनसंख्या घनत्व से जो, जो भी है जनगणना से। 2011 के जनगणना के अनुसार इनमें से किस राज्य में सर्वाधिक आदिवासी आबादी आबादी निवास करती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में। 2011 के जनगणना के अनुसार की अगर बात की जाए तो सर्वाधिक आदिवासी आबादी वाला जो राज्य होगा वह मध्य प्रदेश है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में गरीबी रेखा यानी बीपीएल के नीचे की प्रतिशत क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा 22 प्रतिशत। 2011 के जनगणना के अनुसार गरीबी रेखा से नीचे यानी बीपीएल के नीचे जो है 22 प्रतिशत है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए इक्कीस पॉइंट नाइन टू प्रतिशत लगभग बाईस प्रतिशत के बराबर है। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित शहरों में से किसकी जनसंख्या सबसे अधिक है? यहाँ शहरों को दिया हुआ है, तो शहरों में जो हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंबई हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित जनसंख्या में सबसे अधिक तो जो 2011 के जनसंख्या जनगणना के अनुसार जो था मुंबई शहर का था। मुंबई शहर की अगर जन जनसंख्या की बात करें, ठीक है, तो संपूर्ण विश्व की जनसंख्या का भारत में जो संपूर्ण विश्व की जनसंख्या का सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत है। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत में 10 लाख की आबादी वाले शहरों की संख्या तिरपन है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे।
देखिए आगे जो प्रश्न है, श्वेत क्रांति जिस प्रकार दूध से संबंधित, दूध उत्पादन से संबंधित है, उसी प्रकार पीली क्रांति का संबंध किससे है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, तिलहन से। आइए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कुछ। देखिए अगर हरित क्रांति की बात की जाए तो खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। श्वेत क्रांति की बात की जाए तो दुग्ध उत्पादन से, पीली क्रांति जो है खाद्य तेल और तिलहन उत्पादन से संबंधित है।